Bihar corona की दूसरी मार झेल रहा है और सरकार यह दावा कर रही है कि जो भी मरीज हैं उनकी समुचित इलाज हो रहा है, अस्पतालों की व्यवस्थाएं ठीक हैं, लेकिन अस्पतालों की व्यवस्थाएं भी लगातार dtv Bharat आपको दिखा रहा है किस तरीके से मंगल पांडे ही एनएमसीएच में पहुंचते हैं तो उनके स्वागत के लिए डॉक्टर्स वहां पे पहुंच जाते हैं और एक पूर्व सैनिक की मौत हो जाती है इलाज नहीं होने के कारण। लेकिन इस वक्त हम आपको एक और डरावनी तस्वीर दिखाएंगे जो कि Patna Airport की है। इस वक्त हम Patna Airport के मेन गेट पे हैं और यहाँ पे ये कूड़े का डब्बा देख सकते हैं और इसमें PPE किट काफ़ी संख्या में पड़ी हुई है और ये सरकार के दावों की पोल खोल रही है। अगर आप सोच सकते हैं कोई व्यक्ति यहाँ पे आता है तो उसको संक्रमण का खतरा क्यों नहीं होगा। इस तरीके से PPE किट खुले में फेंका हुआ है। इस डस्टबिन की बात करें, वहीं दूसरी ओर की तस्वीरें दिखाना चाहेंगे, रोड के उस पार दिखाते हैं किस तरीके से यहाँ पे भी PPE किट फेंके हुए हैं। जो भी लोग पहन के आते हैं PPE किट बाहर से, वो उतार के यहाँ पे फेंके हुए हैं, लेकिन इन PPE किट को यहाँ से हटाया नहीं जा रहा है। पूरी सड़कों पे Patna Airport का गेट नंबर एक है, एक से एंट्री करते ही ये नज़ारा आपको देखने को मिलेगा। ये देखिए, जिधर आप देखिएगा उधर ये PPE किट है, ये मास्क ऐसी फेंके हुए हैं और ये कहीं ना कहीं डरावनी तस्वीर इस वक्त Patna Airport से हम आपको दिखा रहे हैं। सरकार यह दावा कर रही है कि लोगों की सुरक्षा के मद्देनज़र तमाम व्यवस्थाएं की जा रही हैं बिहार में, लेकिन वहीं दूसरी ओर ये जो तस्वीर है ये सरकार के उन तमाम दावों की पोल खोल रही है और कहीं ना कहीं बिहार की स्वास्थ्य व्यवस्था पर भी सवाल इससे कहीं ना कहीं खड़ा होता है और प्रशासन पे भी सवाल खड़ा होता है कि आखिर इन सब जो कमियां हैं इनको क्यों नज़रअंदाज किया जा रहा है, लोगों की जान से क्यों खिलवाड़ किया जा रहा है। ये तस्वीरें देखने से कहीं ना कहीं डर लगेगा और जो भी लोग एयरपोर्ट पे आते हैं वो लोग कहीं ना कहीं इन सब चीज़ों से संक्रमित हो सकते हैं। और जिस तरीके से लगातार कोरोना का संक्रमण फैल रहा है, बिहार इससे अछूता नहीं है। बिहार में भी रोज़ाना एक्टिव मरीज मिल रहे हैं और अस्पताल की क्या व्यवस्थाएं हैं, मरीजों का क्या हाल होता है अस्पताल में, वो भी dtv Bharat आपको लगातार दिखा रहा है किस तरीके से अस्पताल में बेड फुल हो गए हैं। हालांकि स्वास्थ्य मंत्री ने यह दावा किया है कि बेड बढ़ाए जा रहे हैं और सरकार व्यवस्थाएं कर रही है, लेकिन ये जो तस्वीरें हैं ये उन सभी दावों की पोल खोल रही है और कहीं ना कहीं लोगों की जान से खिलवाड़ किया जा रहा है। इस तरीके से PPE किट को Patna Airport के ठीक गेट नंबर एक से घुसते ही आपको दिख जाएगा और इस तरीके से यहाँ पे इन सब चीज़ों को फेंका नहीं जाना चाहिए। निषेध ठाकुर, dtv Bharat, Patna.